लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस के नतीजे आने से पहले और एग्जिट पोल आने के बाद दिल्ली में हलचल बढ़ गई है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दिल्ली पहुंचकर पीएम नरेंद्र मोदी से मुलाकात की है। वो इस मीटिंग के लिए दिल्ली में स्थित सात लोक कल्याण मार्ग पहुंचे। नीतीश आज ही गृहमंत्री Amit Shah से मुलाकात भी करने वाले हैं। ऐसे में अब ये सवाल उठाए जा रहे हैं कि अचानक नीतीश को दिल्ली आने की जरूरत क्यों पड़ी। चुनाव नतीजों से पहले नीतीश कुमार के दिल्ली आने को लेकर दो बातें सामने आ रही हैं। कहा जा रहा है कि कहीं नीतीश अब बिहार की सियासत से दिल्ली कूच करने का मन तो नहीं बना रहे हैं। ऐसा इसलिए भी क्योंकि इस बार एग्जिट पोल में JDU का प्रदर्शन कुछ निराशाजनक नजर आ रहा है। ऐसे में ये कयास भी लगाए जा रहे हैं कि कहीं नीतीश अब दिल्ली की सियासत करने का मन तो नहीं बना रहे हैं। हालांकि JDU या नीतीश कुमार की तरफ से इसे लेकर अभी तक कोई हिंट नहीं दिया गया है। नीतीश कुमार का पीएम मोदी और गृहमंत्री Amit Shah से मुलाकात को लेकर JDU की तरफ से कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार दिल्ली विशेष पैकेज की मांग को लेकर पहुंचे हैं, लेकिन सरकार के गठन से पहले ही विशेष पैकेज की मांग को लेकर नीतीश के दिल्ली पहुंचने के दावे पर उतना विश्वास नहीं किया जा सकता। वहीं इस बैठक में उनका वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के साथ कोई प्रोग्राम नहीं है। एक जून को सामने आए एग्जिट पोल की माने तो इस बार बिहार में NDA का प्रदर्शन पहले जैसा नहीं रहने वाला है। इस बार के नतीजों में NDA को थोड़ा नुकसान और Mahagathbandhan को थोड़ा फायदा होता हुआ नजर आ रहा है। एक्सिस माई इंडिया की तरफ से जारी किए गए एग्जिट पोल के मुताबिक दो हज़ार उन्नीस का प्रदर्शन NDA के लिए दोहराता इस बार नजर नहीं आ रहा है। एग्जिट पोल में दिए गए आंकड़ों के मुताबिक एक तरफ जहां NDA के वोट की हिस्सेदारी में कमी आई है तो वहीं सीटें पहले से भी कम आ सकती हैं, जबकि बिहार में इस बार विपक्षी गठबंधन पहले से ज्यादा मजबूत और बेहतर प्रदर्शन कर सकता है। बिहार में Mahagathbandhan के वोट हिस्सेदारी में इजाफा हुआ है, साथ ही साथ उसकी सीटें भी पहले से ज्यादा आ सकती हैं। एग्जिट पोल के आंकड़े बता रहे हैं कि बिहार में NDA को उनतीस से तैंतीस सीटें हासिल हो सकती हैं, जबकि Mahagathbandhan को सात से दस सीटें हासिल हो सकती हैं। NDA गठबंधन के अंदर BJP को तेरह से पंद्रह सीट पर जीत मिल सकती है, वहीं JDU को नौ से ग्यारह सीट पर जीत हासिल हो सकती है।